बॉलीवुड की देसी गर्ल priyanka chopra और हॉलीवुड सिंगर nick jonas ने 18 अगस्त को भारत में सगाई करते हुए अपने रिश्ते पर ऑफिशियल मुहर लगा दी है। बता दें कि प्रियंका ने सगाई की जानकारी देते हुए अपने साथ निक की एक तस्वीर साझा की थी। इस तस्वीर में निक के माता-पिता भी पारंपरिक वेशभूषा में नजर आए थे। हालांकि प्रियंका और निक की अचानक सगाई करने से उनके फैंस थोड़े मायूस तो है, लेकिन साथ ही काफ़ी उत्साहित भी है। तो वह अब सगाई के बाद फैंस की नज़रें दोनों की शादी पर टिकी हुई है। देखा जाए तो बॉलीवुड में इन दिनों डेस्टिनेशन वेडिंग का काफ़ी क्रेज़ बढ़ रहा है। सूत्रों की माने तो priyanka chopra और nick jonas इसी साल 2018 अक्टूबर में हवाई आइलैंड में शादी कर सकते हैं। दरअसल निक के लिए यह जगह काफ़ी खास है क्योंकि उन्होंने अपनी टीवी सीरीज़ हवाई फाइव और जुम्मनजी की शूटिंग यहीं की थी। इसके अलावा दोनों ही अपनी शादी को प्राइवेट और मीडिया से दूर रखना चाहते हैं। बता दें कि हवाई आइलैंड ने अपनी खूबसूरती और शांति के लिए पूरी दुनिया में जाना जाता है। सुनने में आया है कि पहले यह कपल बीच वेडिंग करेंगे, उसके बाद दोनों हिंदू रीति रिवाज से भी शादी कर सकते हैं। हालांकि अभी तक कोई होने लगे हैं। और इसके बाद 36 साल की प्रियंका और 25 साल के निक ने एक दूसरे को हमसफ़र बनाने का फैसला कर लिया है। वैसे प्रियंका 2016 से बॉलीवुड से दूर है और वह अमेरिकी टीवी शो क्वांटिको का हिस्सा बनी थी। इसी शो की शूटिंग की वजह से वह न्यूयॉर्क में रहने लगी। वैसे इसी साल 10 नवंबर को दीपिका पादुकोण और रणवीर सिंह भी विदेश में डेस्टिनेशन वेडिंग करेंगे।